Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Board Plus with Prashant. Friends, control system series में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो इस Video में फ्रेंड्स मैंने एक, एक और क्वेश्चन लिया हुआ है जिसमें हमें कैलकुलेट करना है transfer function C two by R two of signal flow graph. ये क्वेश्चन फ्रेंड्स मेरी पिछली वाली Video से पूरा इंटरलिंक है, जिसमें हमने सेम यही Signal Flow Graph लिया था और Transfer function कैलकुलेट किया था C one by R one. पर उस Video में मैंने फ्रेंड्स आपको सारी स्टेप्स लिख के दी हुई थी, उस स्टेप्स का यूज करके आपको कैलकुलेट करना था by the help of Mason gain formula. वो अकेडमिक्स के लिए बहुत बहुत ज़्यादा सही था, समझने के लिए बहुत सही थी स्टेप। लेकिन फ्रेंड्स अगर GATE की बात करें तो आपको क्वेश्चन जल्दी से जल्दी सॉल्व करना है, बीस पच्चीस सेकंड में आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो इसीलिए मैंने क्वेश्चन दोबारा लिया है जिसमें हम Transfer function कैलकुलेट करेंगे पर स्टेप्स का यूज नहीं करेंगे, वो स्टेप्स हम माइंड में करेंगे और फॉर्मूले को देखते हुए। तो आइए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। हमें कैलकुलेट करना है friends transfer function C two by R two. तो सबसे पहले हमें देखना है Forward Path कितने हैं। यहाँ से यहाँ जाने का तरीका एक तो ये है, ऐसे हम जा नहीं सकते, एरो क्रॉस कर रहा है। ऊपर से भी नहीं जा सकते, ऊपर से अगर जाएंगे तो ये वाला पॉइंट दो बार टच हो जाएगा। तो हमारा एक Forward Path है वन, एन इक्वल टू वन हो गया। इसको मतलब फॉर्मूला क्या कन्वर्ट हो जाएगा आपका, जब मैं एन वन लिखूंगा M one del one upon del. तो एम वन क्या होता है आपका Forward Path गेन। तो इस Forward Path का गेन क्या है, G three into G four. तो यहां लिखा मैंने transfer function G three into G four. Del one अभी हम कैलकुलेट करेंगे, इंटू ऐसे रहने दीजिए, अपॉन सबसे पहले हमें निकालना है डेल। डेल क्या होता है, one minus sum of individual loop gains. तो one minus individual loop gain, सबसे पहला loop हमें देखना है कितने loop हैं इसमें। एक loop ये है, एक loop ये है, एक फ्रेंड्स आपका ये नीचे वाला loop हो गया, एक ये देखना बड़े वाला हर्ट वाला, तो चार loop हो गए हैं। चारों loop के हमें इंडिविजुअल loop हमें गेन लिखना हुआ है। तो ये हो गया minus H one G one, minus आ रहा है क्योंकि इसका हो जाएगा minus H two G two, इस नीचे वाले का हो जाएगा minus H three G three into G four. उसके बाद एक ये बड़े वाला loop, तो माइनस माइनस में प्लस हो जाएगा, तो क्या होगा G five G six H two H one plus G five G six H two H one, ये हो गया। उसके बाद फॉर्मूले में आ रहा है plus sum of two non touching loop gain, plus two non touching loop gain जो आपस में loop टच नहीं है, एक तो ये हो गया, एक ये वाला आपस में टच नहीं है, तो इनका गेन लिख लेते हैं। इसका इसका लिखना है तो हमें हो गया G three G four minus H three minus G three G four H G four है ये एच थ्री, और एच वन जी वन ऊपर वाले का है तो माइनस से प्लस हो जाएगा H one G one plus ये दोनों नॉन टचिंग है तो इसका क्या होगा G three G four minus H three, G three G four minus H three, minus से माइनस प्लस हो जाएगा, और H two G two into H two G two. उसके बाद आपका आता है minus sum of three non touching loop gain, तो इसमें ऐसा कोई भी तीन loops नहीं है जो आपस में टच नहीं हो रहे, तो ये नील हो जाएगा। अब आता है आपका डेल्टा।
Sorry del K, del K क्या होगा, अगर आपका एक Forward Path है तो डेल वन हो जाएगा वो। तो डेल वन की वैल्यू क्या होती है, the value of delta which is not touching the forward path. अब ये आपका Forward Path है, ये वाला जो मैंने दोबारा ग्रीन कलर से मार्क कर दिया है, इस Forward Path पे कौन सा loop टच नहीं हो रहा है, ये वाला loop टच हो रहा है, इसका नहीं लिखेंगे, ये बड़े वाला टच हो रहा है इस पॉइंट पे, लेकिन ये तो टच नहीं हो रहे हैं, तो डायरेक्ट जो टच नहीं होता वो वन से माइनस कर दीजिए, वही आपका डेल वन होता है। तो वन माइनस, एक तो ये टच नहीं हो रहा है तो इसका क्या हो जाएगा minus H one G one, एक ये टच नहीं हो रहा है minus H two G two. Friends ये आपका Transfer function है। एक बार फिर से बता देता हूँ, सबसे पहले आपको एम वन लिखना है जो आपका Forward Path होगा, उसका डेल लिखना है, डेल के लिए फॉर्मूला होता है ये, इसका यूज करना है। और सीधे डेल वन के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, जो वैल्यू आपकी टच नहीं हो रही है उस Forward Path से, उसे बस माइनस कर दीजिए वन से। अगर सारे टच हो रहे हैं तो हमारा वन होगा। इस तरह से फ्रेंड्स आप इजीली और जल्दी से जल्दी कैलकुलेट कर सकते हैं Transfer function. एक क्वेश्चन मैं और लूंगा फ्रेंड्स जिसमें हम यूज करेंगे यही कॉन्सेप्ट, लेकिन अब इस बार मैं फॉर्मूला भी नहीं लिखूंगा ताकि आपकी स्पीड इंक्रीज होती जाए, क्योंकि फ्रेंड्स गेट में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाने हैं और अकेडमिक्स की बात करें तो आप एक दो क्वेश्चन लगा सकते हैं, पूरा पैटर्न समझ सकते हैं, पर गेट के लिए आप जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका फॉर्मूला आपके माइंड में आएंगे, वो स्टेप आपके माइंड में चलने लगेंगे, ताकि आप बहुत जल्दी से जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कर सकें। तो फ्रेंड्स अगर आपका फिर भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, और अगर Video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए Video को। And friends please don't forget to subscribe my channel.